राधे राधे दोस्तों दोस्तों आज हम एक ऑस्कर नाम के बौने की मूवी का रिव्यू करने वाले हैं। दोस्तों इस मूवी का नाम है Tin Drum. दोस्तों इस मूवी में ऑस्कर नाम का एक बौना होता है जो अपने आस पड़ोस और घर की सारी औरतों को प्रेग्नेंट कर देता है। इस मूवी के स्टार्टिंग में दोस्तों हम देखते हैं कि एक आईना नाम की औरत एक खेत में काम कर रही होती है, तभी दौड़ता हुआ एक जोसेफ नाम का आदमी उसके पास आता है और वो कहता है मेरे पीछे पुलिस पड़े हैं, मुझे बचा लो। तो फिर आईना उसे अपने गुफा में छुपा लेती है। फिर वो गुफा में छुपकर वहीं पे आईना के साथ गपागप करने लगता है और उधर से पुलिस आती है तो देखता है कि वो वहाँ पे नहीं है, तो पुलिस वहाँ से रिटर्न चली जाती है। फिर एक दिन जोसेफ नदी के किनारे आईना के साथ रहता है, तभी पुलिस वहाँ पे आती है और वो नदी में छलांग लगा देता है। सारे लोगों को लगता है कि वो मर गया है और कुछ को लगता है कि वो अमेरिका में जाकर एक रईस की ज़िंदगी जी रहा है। आईना एक बेटी को जन्म देती है जिसका नाम अग्निस होता है। अग्निस जैन से यानी अपने कज़न में एक जैन नाम के लड़के से प्यार करती है और एग्निस एक अल्फ्रेड नाम के भी इंसान से प्यार करती है। इन तीनों के संबंध से एक ऑस्कर नाम का बच्चा पैदा लेता है। फिर कहानी यहीं से स्टार्ट होती है। ऑस्कर जब पैदा होता है तो वो रोता ही रहता है, तो उसकी माँ कहती है कि जब तुम तीन साल के हो जाओगे तो तुम्हें हम एक ड्रम देंगे, तो वो चुप हो जाता है। फिर जब उसका तीसरा बर्थडे आता है यानी जब वो तीन साल का होता है तो उसकी माँ उसे ड्रम गिफ्ट करती है और वो अपने बर्थडे में देखता है कि सारे लोग खेल खा रहे हैं, तो वो सोचता है कि अब मैं बड़ा ही नहीं होऊंगा, तो वो सीढ़ियों से गिर जाता है। फिर उसके बाद वो डॉक्टर के पास लेके जाते हैं और वो सही होता है। फिर कुछ दिनों के बाद पता चलता है कि वो बड़ा ही नहीं होगा। वो जब सीढ़ियों से गिरता है तो उसके अंदर एक अजब की शक्ति आ जाती है कि उसे कोई अगर उसका ड्रम छीने तो वो चिल्लाता है तो कांच टूट जाते हैं। ये पावर उसमें आ जाती है। अगर वो कभी भी चिल्लाता तो कांच टूट जाता है। फिर एक दिन अग्निस ऑस्कर को लेकर के सर्कस देखने जाती है जो बौने लोगों का कॉमेडी सर्कस होता है। वहां जाने के बाद ऑस्कर की दोस्ती एक डबरा नाम के बौने से हो जाती है। जो डबरा होता है वो ऑस्कर की पावर को देखकर कहता है कि तुम हमारे साथ क्यों नहीं आ जाते। तब तक ऑस्कर के माँ बाप वहाँ पे आ जाते हैं और उसे वहाँ से लेकर के चले जाते हैं। ऑस्कर की माँ होती है वो जैन से हमेशा मिलते रहती है, तो वो माँ बन जाती है यानी उसके पेट में बच्चा हो जाता है। तो उसे पता चलता है कि ये जैन का बच्चा है, तो वो बहुत सारी मछलियाँ खा लेती है और फूड पॉइजनिंग के कारण उसकी मौत हो जाती है। इसके मरने के बाद जो ऑस्कर का पिता होता है अल्फ्रेड, वो एक मारिया नाम की लड़की को अपने दुकान पे काम करने के लिए रखता है जो 16 साल की होती है।
यह होती है वो ऑस्कर का बहुत अच्छा खासा ख्याल रखती है क्योंकि उसे लगता है कि यह भी बच्चा ही है। फिर धीरे धीरे ऑस्कर को मारिया से प्यार होने लगता है क्योंकि वो उसी के एज का होता है, लेकिन वो बौना होता है, वो बड़ा नहीं होता है। तो मारिया को लगता है कि ये छोटा ही है। फिर एक दिन अल्फ्रेड किसी काम से बाहर जाता है तो ऑस्कर मारिया के चादर में घुस के घपाघप करने लगता है। तो इससे मारिया को भी खुशी होती है तो वो उसे कुछ नहीं कहती है। फिर मारिया को एक दिन पता चलता है कि अल्फ्रेड उसके साथ बस टाइम स्पेंड कर रहा है, उसे यूज कर रहा है, तो वो रोने लगती है। तो फिर ऑस्कर उसे दिलासा देने के लिए उसके पास जाता है तो मारिया उसे बौना कहकर एक लात मारती है और फिर उससे नफरत करने लगती है। कुछ दिनों के बाद मारिया के पेट में एक बच्चा होता है, मारिया माँ बन जाती है। तो ऑस्कर उसे मारना चाहता है क्योंकि ऑस्कर को लगता है कि वो उसी का बच्चा है, तो ऑस्कर उसे मारना चाहता था, लेकिन मारिया उसे ऐसा नहीं करने देती है। मारिया का जब बच्चा आता है तो सारे लोग बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं, लेकिन ऑस्कर इस बात से खुश नहीं होता है। तो फिर ऑस्कर अपने बौने दोस्त डबरा से मिलता है और उसके साथ उसके ड्रामा कंपनी में काम करने लगता है और अपनी मर्जी से जीने लगता है। फिर ऑस्कर को वहाँ पे एक लड़की से प्यार हो जाता है जिसका नाम होता है रश्मिता। रश्मिता नाम की लड़की से वो बहुत ज़्यादा प्यार करता है और उसके साथ बहुत ज़्यादा खुश रहता है। फिर अचानक वहाँ पे एक दिन अमेरिकन का हमला हो जाता है जिसमें रश्मिता की मौत हो जाती है। फिर ऑस्कर अकेला हो जाता है। ऑस्कर अपने पिता अल्फ्रेड और मारिया के साथ रहने लगता है, लेकिन एक दिन रशियन सिपाही सारे घर की तलाशी लेकर सारे लोगों को मार मार के वहाँ से भगा रहे होते हैं। वैसे ही अल्फ्रेड अपने परिवार को लेकर एक कोने में छुप के रहता है। तभी वहाँ पे रशियन सिपाही आ जाते हैं और जब रशियन सिपाही आते हैं तो वो अल्फ्रेड को मारने लगते हैं और सारे लोगों को वहाँ से मार के भगाने लगते हैं। तो ऑस्कर अपने पिता को सिपाही नहीं होने का एक तावीज़ होता है जिसमें लिखा होता है कि वो सिपाही है, वो अपने पिता को देता है। जैसे ही अल्फ्रेड उसे खाता है उसके गले में अटक जाती है और फिर अल्फ्रेड की मौत हो जाती है। फिर अल्फ्रेड की मौत होने के बाद ऑस्कर को लगता है कि नहीं, अब मैं बड़ा होऊंगा, तो वो जाता है अपने पिता के कब्र पे जाता है और वहीं पे अपने ड्रम को भी दफना देता है। तभी अचानक उसे पत्थर से चोट लगती है तो कुछ लोग कहते हैं कि अब ये बड़ा हो रहा है। फिर वहाँ के मोहल्ले में रशियन का बहुत बड़ा हमला होता है जिसे देखकर वहाँ के सारे लोग वहाँ से पलायन करने लगते हैं। तो ऑस्कर चिल्लाता है और सबको रोकने की कोशिश करता है, लेकिन कोई नहीं रुकता है। फिर आईना जहाँ खेत में काम कर रही होती है, स्टोरी वहीं पे पहुँचती है और ये स्टोरी यहीं पे ख़त्म हो जाती है। दोस्तों, ये ऑस्कर की कहानी आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और इसी प्रकार के Hollywood movie की स्टोरी जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर फेसबुक पेज पे देख रहे हो तो फेसबुक पेज को भी फॉलो कर लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, हम फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।